Hello friends, welcome in my sweet kitchen with Madhuri. तो आज हम बनाने जा रहे हैं ferrero Rocher cake. तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे बना। ये मैंने हेज़लनट ले लिया, इसे मैंने रोस्ट कर लिया था। अब इसे मैं एक मिक्सी ग्राइंडर में मिला के थोड़ा सा इसे दरदरा कर लूँगी, हल्का सा। ये देखिए मैंने इसे चला दिया और ये दरदरा ही है हमारा। और इसे मैंने ज़्यादा नहीं, 1 से 2 सेकंड ही चलाया है। तो देखिए अब मैं इसे एक बॉल में आपको निकाल के दिखाऊंगी कि ये ग्रेनुअल ही दिख रहा है, ये ज़्यादा बारीक नहीं हुआ, ये दरदरा ही है। अब हम तो ये मैंने dark chocolate ले लिया है और इसे मैंने डबल बॉयलर से जो है बॉईल कर लिया है। अब देखिए मैं ये क्रीम में जो हूँ चॉकलेट, ये dark chocolate मिला लूँगी। ये मैंने 5 से 6 चम्मच लिया है। अब मैं इसमें हेज़लनट डालूँगी। हेज़लनट भी मैं 5 से 6 चम्मच इसमें डाल दूँगी। अब हम इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे, हेज़लनट और क्रीम एंड dark chocolate. मैं इसमें थोड़ा सा और चॉकलेट डालूँगी। अपना शुगर सीरम तैयार करेंगे। तो मैंने एक कटोरे में पानी ले लिया है और उसमें 2-3 चम्मच जो है मैंने शुगर पाउडर ले लिया है। अब इसमें हम हेज़लनट चॉकलेट डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। मैंने टर्निंग टेबल पे केक बोर्ड ले लिया है और केक बोर्ड पे हम थोड़ा सा चॉकलेट क्रीम लगाएंगे। उस पर हम अपना फर्स्ट लेयर डालेंगे। मैंने पहले ही लेयरिंग कर लिया था, तो मैंने अपने बेस को 3 लेयर में कटिंग कर लिया था। तो ये मेरा फर्स्ट लेयर है। तो उस पर मैं अब जो है शुगर सीरम जो मैंने बनाया था हेज़लनट डाल के उसे डाल दूँगी। उसके ऊपर हम ये इस तरह से चॉकलेट क्रीम डालेंगे। और ये हमारा जो हेज़लनट था जिसे मैंने थोड़ा सा दरदरा कर लिया था उसे इस पर डाल दूँगी। अब मेरा ये सेकंड लेयर आ गया। सेकंड लेयर को भी हम वैसे ही करेंगे, ऊपर क्रीम डाल देंगे एंड अच्छे से लेयरिंग करके ऊपर से फिर हम हेज़लनट जो है वो डाल देंगे। तो इस तरह का प्रोसेस हमारा चलता रहेगा।
अब ये हमारा थर्ड लेयर आ गया। थर्ड लेयर मैंने डाल दिया है और मैं चारों तरफ से पहले जो क्रीम हमारा लगा हुआ है उसे इवन कर लूँगी। और मैंने शुगर सीरम से ऊपर का लेयर भी, थर्ड लेयर भी जो है सोक कर लिया था और मैंने उस पर क्रीम लगा लिया है। देखिए इस तरह से चारों तरफ से मैं क्लीन करके थोड़ा थोड़ा क्रीम लगा लूँगी। तो इस तरह से हम क्रीम लगाते जाएंगे धीरे धीरे। ये मैंने चारों तरफ क्रीम लगा लिया था और मैं अब इस कार्ड के हेल्प से जो है उसे अच्छी तरह से क्लीन कर लूँगी। मैंने ये ग्लास लिया और पैपिन बैग में ये हमारा जो dark chocolate था जिसे मैंने डबल बॉयलर से बॉईल कर लिया था, मतलब उसे ठंडा होने के बाद क्या करेंगे कि इस तरह से हम एक डाल देंगे पैपिंग बैग में और इस तरह से हम ऊपर से जो है डेकोरेट करने के लिए जो है ये हम dark chocolate है हमारा, इस तरह से मैं इस पे डाल दूँगी। ये मैंने चारों तरफ dark chocolate डाल दिया था। अब मैं कार्ड की हेल्प से जो है उसे चारों तरफ इस तरह से स्प्रेड कर दूँगी।
तो ये मैंने चारों तरफ dark chocolate अच्छी तरह से लगा दिया है। देखिए मेरा क्लियर दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे कि हमारा जो hazzelnut था जिसे मैंने दरदरा कर लिया था, उसे हम इस तरह से चाकू के हेल्प से या फिर अपने हाथ से आप लगा दें चारों तरफ केक के साइड में नीचे की तरफ से। ये देखिए मैंने चारों तरफ लगा दिया है। अब मैं क्या करूँगी कि अब मैं डबल वायर से जो है ये चॉकलेट मैंने लिक्विड कर लिया है। अब इसे हम गार्निशिंग के लिए रेडी करेंगे। तो हम एक चॉकलेट मोल्ड लेंगे, इस तरह का मोल्ड है। इसमें देखिए चॉकलेट शेप का डिज़ाइन बना हुआ है, उसमें हम थोड़ा थोड़ा चॉकलेट इस तरह से डाल देंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए 5 से 10 मिनट आप फ्रीज में रख दें ताकि ये सेट हो जाए। 5 से 10 मिनट के बाद मैंने निकाल लिया और ये सेट हो गया। अब मैं इसे निकाल लूँगी। अब हम क्या करेंगे कि ये हमारा गोल्डन कलर है, इसे गोल्डन कलर से ब्रश की हेल्प से हम इसे कलरिंग कर लें। तो इस तरह से देखिए मैंने कलरिंग कर लिया है। तो आप एक एक करके जो है सारे चॉकलेट को इस तरह से कलर कर लें। देखिए ये मेरे सारे चॉकलेट कलर हो गए हैं। अब मैं ferrero Rocher chocolate ले लेती हूँ और अब हम इसे गार्निश करेंगे। ये मैंने dark chocolate लेके कद्दूकस करने वाले से जो है मैंने ऊपर से इस तरह से स्प्रेड कर दिया है। तो देखिए कितना सुंदर जो है लग रहा है। और ये मैंने ferrero Rocher chocolate ले लिया है। इस तरह से ये मैंने चॉकलेट सेट कर दिया और मैंने जो गोल्डन कलर से जो dark chocolate मैंने शेप बनाया था उसे भी मैंने लगा दिया है। और ये कुछ चॉकलेट के गार्निशेस हैं वो भी मैंने इस पर लगा दिया। I hope कि आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आया होगा। तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा।